आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपनी यूट्यूब चैनल स्टड़ी ग्लॉस पर मैं हूँ डॉक्टर मॉनिका और आज हम 17 नवंबर से रिलेटेट जितने भी important question बन सकते हैं उन पर discussion करने वाले हैं और questions से रिलेटेट जितने भी important fact होते हैं साथ में वो भी मैं आपको बताऊंगी यह हमारा telegram channel है यहाँ पर आपको quiz available हो जाएगी और इस lecture की PDF भी आपको यहाँ मिल जाएगी यह आपके लिए आज का motivational court है जिन्दगी बड़ी अजीब होती है कभी हार तो कभी जीत होती है तमन्ना रखो समंदर की गहराई को चूने की किनारों पे तो बस जिन्दगी की सुर्वात होती है तो इसी motivational court के साथ में हम start करते हैं आज का session first question है which tennis player has won the 2022 main single Paris master title किस tennis खिलाडी ने 2022 पूरुश एकल Paris master का जो खिताब है ये जीता है तो इसका correct answer होगा ये हॉलगर रूने ने जीता है C's का correct answer है C's का correct answer होगा डिटेल से बात करें तो डैन्मार के यूर टैनिस खिलाडी हॉलगर रूने ने Paris masters के final में पूर्वे विश्व नमबर 1 नौवाग जोकोविच को हरा दिया है और महज 19 साल के हॉलगर ने खिताबी मुकाबले में जोकोविच को 36, 6, 3 और 75 से माद दी और अपने करियर का पहला ATP 1000 master जो टाइटल है ये हासिल कर लिया है हॉलगर के केरियर की ये सबसे बड़ी जीत है और इसके साथ ही ताजा जारी ATP ranking में वो नमबर 10 पर भी आ गये हैं जोकोविच ने अपने करियर में record 6 जो है ये 6 बार Paris master का किताब जीता था और वे गत विज देता जोकोविच को भी इस्तब्द कर दिया चलिए टॉप फाइव टाइटल की हम बात करें वुमन सिंगल टाइटल इन टैनिस टूनामेंट डबलू टी एट टू फिप्टी चैन्नेई ओपन 2022 जो है ये टाइटल लिंडा फुरो है वित्त्रोवा के द्वारा चेक जो है ये बैंगलूरू फुट्बॉल क्लब के द्वारा जीता गया है मैं सिंगल टाइटल इन टैनिस टूनामेंट यूएस ओपन 2022 जो है ये कार्लोस अलका राज ने जीता है स्पीन के ये है क्रिकेट एशिया कप 2022 जो टाइटल है ये श्री लंका ने जीता है सेकिंड नम जो है ये बने हैं स्वीजर लेंड के सीज का गरेक्ट अनसर है स्वीजर लेंड परियतन ने ओलम्पिक स्वनड पदक विजेता नीर चोपड़ा को अपना मेत्री राजदूत नियुक किया है और चोपड़ा ने अक्सर टूनामेंट और प्रक्सिक्षन के लिए स्वीजर की यात्रा की है चोपडा ने जिन सीर्ष इस्तलों का दोरा किया उसके अंदर इंटर लेकर जर्मेट और जिनेवा है और स्वीजलेंड टूरिस्म के फ्रेंशिप एंबसेटर के रूप में चोपडा देश में अपने अनुभव को साज़ा करेंगे ताकि इसे आउटडोर के लिए आदर्श गंतवय और लंबी पैदल यात्रा, बाइकिंग, सॉफ्ट और एक्स्ट्रीम एडवेंचर और निश्चित रूप से स्नो स्पोर्ट् की और समासात्र के माध्यम से मुख्य तत्व के रूप में खेल के साथ में ओलंपिक के समरद दी और विवित्ता को प्रदशित करता है, मैरिकोम के दस्ता ने और ध्यानचन की होकी पहले से ही संग्राले में प्रदशनी का हिस्सा थी, थर नंबर ग्रेशन है, विश कांट् होगा ये इंडिया है इसका correct answer 20 का correct answer है अमेरिक की treasury विभाग ने भारत को अपनी currency monitoring list से बाहर कर दिया है भारत पिछले दो साल से अमेरिका की currency monitoring list के अंदर था और भारत के अलावा अमेरिका ने इटली, मैकसिको, थाइलेंड, वियतनाम को भी इस सूची से बाहर कर दिया है इन देशों के साथ ही अमेरिका ने भारत को अपने प्रमोग व्यापारिक सांजेदारों की मुद्रा निगरानी सूची से बाहर कर दिया और ट्रेजरी विभाग ने कांग्रेस को दी गई अपनी द्वीवाशिक रिपोर्ट में इसका उलेक किया है और किसी देश की फोरेन एक्षेंज पॉलिसी पर संदे होने पर अमेरिका उसे निगरानी सूची में डाल देता है और वरतमान में उसकी करेंसी मॉनिटरिंग लिस्ट में चीन, जापान, कौर या, जर्मनी, मलेशिया, सिंगापूर और ताइवान शामिल है जिन देशों को सूची Fit India School Week, किसने Fit India School सब्झे के शुवंकर तुफान और तूफानि का शुभारम किया है तो इसका करेंसोर होगा इसका शुभारम किया गया है पीवी सिंदू के द्वारा सीज का करेक्ट आंसर है डबल ओलम्पिक पदक विजेता पीवी सिंदू ने वर्ष 2022 के लिए फिट इंडिया मोमेंट की फिट इंडिया स्कूल वीक पहल के लिए शुबंकर तूफान और तूफानी लॉंच किया है फिट इंडिया स्कूल वीक का चोथा संसकरन 15 नावंबर 2022 को शुरू होगा जिसमें एक महिने के लिए भारत भर के विबिन स्कूल चार से छे दिनों तक विबिन रूपों से फिटनेस और खेल का जश्न मनाएंगे प्रधान मंत्रे नरेंद्र मोदे ने 2019 में फिट इंडिया अभियान को लॉंच किया था और इस पहल को युवापीडी के बीच और अधिक लोकरविय बनाने के लिए इस बार इस प्रमुक कारिकरम में तूफान और तूफानी नाम के दो शुबंकरों को जोड़ा गया है जिसमें दोनों भारत के सबसे योगे सूपर हीरो और सूपर वुमोन का जो है प्रतिनी धीत्व करते हैं 5. In which state R.I.L. will develop इंडिया's first multimodal logistic park? R.I.L. किस राज़े में भारत का पहला multimodal logistic park विक्सित करेगा? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ये तमिल नाडू के अंदर विक्सित किया जाएगा Reliance Industries Limited को तैमिलनाडू में तिरू वल्लूर जिले के मापेडू में पहला मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क विक्सित करने का ठेका मिला है मापेडू में MMLP Chennai को 184.27 एकर जमीन पर विक्सित किया जा रहा है प्रदान मंतिर नरेंद्र मोदी ने 26 मई 2022 को इसका सिलानेश किया है और इसका जो कार्या है ये Reliance Industries Limited को आवंतित किया गया है तमिलनाडू के हम बात करें तो तमिलनाडू गवर्मेंट कॉंस्टिटूटेड ए पैनल फोर दे प्रोटेक्शन ओफ वल्चर्स तमिलनाडू स्टेट गवर्मेंट नौटिफाइड इंडियास फर्स्ट स्लेंडर लॉरिस सेंच्वरी पैगे ट्रॉन हैस स्टाटेड मैनुफेक्श्रिंग आईफोन इन चैन्नाई तमिलनाडू केबिनेट हैस अप्रूफ तो रेगुलेट ओनलाइन गेंबलिंग भारत ने किस देश के साथ में संस्क्रती वन्ने जीवन और स्वास्ते के छेतर में चार समझूता ग्यापनों पर हस्ताक्षर किये हैं और उपरास्टपती जन्दीब धनकर ने नौम पैनहे में चल रहे आशियान शिकर सम्मेलन के मोके पर कंबोडिया की प्रधान मंत्री हुन सेन के साथ में द्वीपक्षय बैठक की और बैठक के दोरान मानव संसादन दी माइनिंग और विकास परियोजना सहे द्वीपक्षय सम्मंदों की एक विस्त्रिश शंकला पर चर्चा की गई स्वास्ते और चिकित्सा के छेत्र में पहले समझोते पर भारत के स्वास्ते और परिवार कल्यान मंत्राले और कंबोडिया के स्वास्ते मंत्राले के बीच में हस्ताक्षर किये गए कमबोडिया में बागो के पुनरवास के संबंद में भारत के परियावरण वन और जलवायू परिवरतन मंत्रा ले और कमबोडिया के परियावरण मंत्रा ले के बीच में एक समझोते पर हस्ताक्षर किये गए seven number question है at what person has moody forecast India's economic growth for 2022 moody's ने 2022 के लिए भारत की जो आर्थिक व्रदी का अनुमान है ये कितना प्रतिशत किया है तो इसका correct answer होगा seven percent किया है age का correct answer है moody's ने 2022 के लिए भारत के आर्थिक विकास के अपने अनुमान को संशोदित करते हुए 7.7 फीजदी से गटा कर 7 फीजदी कर दिया है इससे पहले moody's ने 2022 के लिए भारत की आर्थिक व्रदी का अनुमान सितंबर से गटा कर 7.7 परसेंट किया था moody's ने मई में भारत के सकल घरेलू उत्पाद में इस साल 8.8 परसेंट की व्रदी का अनुमान लगाया था और भारत की 2021 और 22 के वित्य वर्ष अप्रेल 2021 से मार्च 2022 में 8.7 परसेंट की दर से बढ़ा और पिछले महिने अंतराष्टे मुद्रा कोश ने 2022 में भारत के आर्थिक विकास के अपने अनुमानों को 7.4 परसेंट से घटा कर 6.8 परसेंट कर दिया वर्ष 2023-24 के लिए व्रहद वेश्विक परिदरश्य में मूरीज ने कहा हा कि वर्ष 2022 के लिए भारत की वास्तिविक जीडीप व्रदी 7.7 से घटकर 7 पीजदी रह सकती है और उच्च मुद्रा इस्पिती, उच्च व्यासदर और वेश्विक व्रदी धीमी पढ़ने का आर्थिक गती पर होने वाला असर हमारे पहले के अनुमान से कही अधिक रहेगा 8.9 वेशन है वेंकी रामक्रिश्णन को 20 का करेक्ट आंसर है भारतिय मूल के नॉबल पुरशकार विजेता प्रोफेशर वेंकी रामक्रिश्णन को ब्रिटेन के राजाद चार्स्तृतिय ने विज्ञान के छेतर में उनके महत्वपून योगदान के लिए order of marriage से सम्मानित किया है ये जो पुरशकार है ये ब्रिटेन के महाराजा या महारानी के द्वारा दिया जाने वाला एक विशेश सम्मान है प्रोफेशर वेंकी का जो जनम है ये तमिल नाडू के चितम बरम में हुआ था और ब्रिटेन जाने से पहले उन्होंने अमेरिका में सिक्षा पाई थी 2009 में उन्हें रसायन का नॉबल पुरशकार प्रदान किया गया था और सत्तर वर्शे वेंकी उन्चे व्यक्तियों में शामिल है जिनका महरानी एलीजाबेद द्वित्य ने गत सितंबर में निधन से पहले अपने एतिहासिक आदेशों में उलेक किया था और में नियुक्तिया, शशेस्र बलो, विज्ञान, कला, साहित्य और संस्कृति के प्रौत्साहन में उलेकनिय योगदान के लिए ये जो है लिये गई थी और इन व्यक्तियों का चैन महरानी एलीजाबेद ने सितंबर के शुरू में किया था किंग एड़वर्ड सप्तम के दौरा 1902 में इस्तापित, द ओर्डर ओफ मेरिट को साल 1902 में इस्तापित किया गया था और ये महराजा की व्यक्तिगत पसंद के आधार पर शशेस्त्र बलो, विज्ञान, कला और साहिते में ऐसाधारन विशिस्ट व्यक्तियों को संस्कृति को बड़ावा देने के लिए प्रदान किया जाता है 9. question है which state government has announced to make the state slum free by 2023 किस राज्य सरकार ने राज्य को 2023 तक slum मुक्त बनाने की गोशना की है तो ये की है ओडिसा गौर्मेंट ने सीज का correct answer है और इसा के मुख्य मंत्री नवीन पतनायक ने कहा है कि उनका राज्य दिसंबर 2023 तक जुग्गी मुक्त हो जाएगा और सभी जुग्यों का विकास मौडल कॉलोनिय के रूप में किया जाएगा राज्य के जुग्गी वासियों को भूमी अधिकार के लिए एक कारिक्रम की शुरुवात की गई है और इसके लिए राज्य के पांच नगर निग्मों में ड्रॉन सर्वेक्षन शुरू किये गए है इस उद्देश्य को पूरा करने के लिए मुख्य मंत्री की उपस्तिती में जागा मिशन टाटा स्टील पांडेशन के बीच एक समझोते पर हस्ताक्षर किया गया और इसमें टाटा स्टील पांडेशन तकनिकी सहाईता प्रदान करेगा और राज्य सरकार के द्वारा की गई ये जागा मिशन कारिक्रम को वेश्विक रूप से सरहाना मिल रही है और इस नए आइडिया को केंदर सरकार से पुरशकार भी मिला है इस कारिक्रम के अंतरगत अब तक 105 शहरी चेतरों के 1.7 लाग परिवारों को भूमी अधिकार प् चाइल्ड फ्रेंद्ली पुलिस स्टेशन यहां पर बनाये चाहेंगे औरिसा विल क्रियेट डिजास्टर मैनेजमेंट वरियर्स तो डील विद डिजास्टर ओरिसा चीफ मिनिस्टर लाउंच दर फर्स एग्रिकेलचर क्रेडिट पॉर्टल सफल नाम से जो है इनोंने ला इन इंडियन रेलवेज भारतिय रेलवेज में कितना प्रतिशत ब्रॉड गेज रेल नेटवर्क का विद्यूति करन किया है तो इसका करेक्ट अंसर होगा 82% का जो विद्यूति करन है ये किया जा चुका है भारतिय रेलवेज ने चालू वितवर्ज 2022 और तेज में अक्टूमबर तक 1223 किलोमेटर मार्क का विद्यूति करन किया है और एक साल पहले इस अवदी में 895 किलोमेटर रेल मार्क के विद्यूति करन के मुकाबले ये 36.64 चार परसेंट अधिक है रेल मंत्राले ने कहा है कि 31 सक्टूमर तक की इस्तदी के अनुसार कुल 65142 रेल मार्क किलोमेटर बॉर्ड गेज नेटवर्ग के अंतरगत है और इसमें से 53,470 किलोमेटर यानी 82.08 परसेंट रेल मार्क का विद्यूति करन किया जा चुका है और इसके परिणाम सरूप न केवल बहतर तरीके से इंदन उर्जा का उपयोग होगा बलकि दक्षता बढ़ने के साथ इंदन खर्च में कमी आएगी और कीमती विदेश मुद्रा की बच था चली कल के जो MCQ है उन्हें हम रिवाइस कर लेते हैं फर्स नंबर क्वेशन है भारतिय सीना ने किस राज्य में वालों मैली का जो आयोजन है ये किया है तो इसका करेक्ट अंसर होगा ये किया गया है अरुनाचर प्रदेश के अंदर सेकिंड नंबर क्वेशन है बिम्स इंडिया एग्री बिजनेस बेस्ट स्टेट अवोर्ड किस ने जीता है तो इसका करेक्ट अंसर होगा ये हर्याना ने जीता है फाइप नंबर क्वेशन है हिमाचर प्रदेश में दुनिया का सबसे उंचा मद्दान केंद्र जो है ये कौन सा बना है तो इसका करेक्ट अंस है सिक्स नमबर क्योशन है किसने मिडल इस्ट ग्रीन इनिशेटिव के लिए दो पंच अरब डॉलर की प्रति बद्धता जता ही है तो इसका करेक्ट अंसर होगा यह सौधी अरब ने जिता ही है सेवन नमबर क्योशन है एस आई सी मातरत उलाब के लिए ऑनलाइन पोटल किसन 201 अकाउंट लाँच किया है तो यह कॉटेक महिंद्रा बैनक के द्वारा किया गया है नाई नमबर क्योशन है अरुना मिलर टिस अमेरिकी राज्ये के ुपर राज्यपाल का पद्र सम्भालने वाली पहली भारतिय अमेरिकी बनी है तो इसका करेक्ट अंसर होगा यह के बीच में ये conference हो रही है और ये था कल का study gloss question किस राजे में इस्तित रानिपूर देश का तरेपनवा जो tiger reserve है ये बना है तो ये इस्तित है उत्तर प्रदेश के अंदर 20 का correct answer है और ये है आप लोग के लिए आज गा study gloss question किस राजे में जन जाती नरत्य महसव शुरू हुआ ह तो इसका अंसाम मुझे comment section में दीजेगा ये हमारा telegram है यहां पर आपको सारे question quiz के format में available होंगे I hope आपको sessions पसंद आ रहे होंगे अगर पसंद आ रहे हैं तो इन्हें like कीजे अपने दोस्तों के साथ में share कीजेगा तो चली मिरते हैं हमें एक नए session के साथ में thank you